अस्सलाम वालेकुम Students, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। I am Syeda Kamila Nadeem, I am your biology teacher for class 9th। Students, आज जो टॉपिक हम पढ़ने जा रहे हैं वो है Centrioles. Centrioles को डिटेल में स्टडी करने के लिए हम चलते हैं अपने वाइट बोर्ड की तरफ। Students, आज जो हम सेल ऑर्गेनेल पढ़ने जा रहे हैं वो है Centrioles. सेंट्रियोल पढ़ने से पहले मैं आप लोगों को एक दफ़ा याद दिला दूं कि अपने पिछले लेक्चर में हम लोगों ने जो सेल ऑर्गेनेल पढ़ा था वो था लाइसोसोम, और हमने देखा था कि lysosome single membrane bounded organelle है और ये रिलीज़ करता है डाइजेस्टिव एंजाइम्स जो कि किसी भी फूड पार्टिकल या फिर वेस्ट मटेरियल को डाइजेस्ट करने के लिए इस्तेमाल होते हैं। यानी कि सेल में मौजूद फूड मॉलिक्यूल्स या फिर जो वेस्ट मटेरियल होते हैं उसकी ब्रेकडाउन के लिए जो ऑर्गेनेल यूज़ होता है वो होता है लाइसोसोम, क्योंकि लाइसोसोम रिलीज़ करते हैं डाइजेस्टिव एंजाइम्स और ये डाइजेस्टिव एंजाइम्स ब्रेकडाउन करते हैं इन फूड पार्टिकल्स की या फिर वेस्ट मटेरियल की इनटू स्मॉल पीसेस। आज हम स्टार्ट करते हैं सेल ऑर्गेनेल Centrioles. Students, आप लोगों ने Centrioles का नाम सुना होगा, लेकिन आप लोग इसके स्ट्रक्चर से और इसके फंक्शन से शायद फैमिलियर नहीं होंगे, इसलिए आज हम डिटेल में स्टडी करते हैं Centrioles को। हम ये देखते हैं कि Centrioles की अगर हम अकरेंस देखें कि किन ऑर्गेनिजम्स में ये Centrioles या ये सेल ऑर्गेनेल्स पाए जाते हैं जिनको हम Centrioles कहते हैं, तो हम इसकी अकरेंस सबसे पहले देख लेते हैं। तो Students, हम ये देखते हैं कि ये Centrioles कहाँ कहाँ पर पाए जाते हैं, कौन से ऑर्गेनिजम्स के सेल्स में ये प्रेजेंट होते हैं। तो हम ये देखते हैं कि ये एनिमल सेल्स में भी प्रेजेंट होते हैं और साथ ही साथ ये यूनिसेलुलर ऑर्गेनिजम्स में भी प्रेजेंट होते हैं। एनिमल सेल्स में भी पाए जाएंगे Centrioles और ये यूनिसेलुलर ऑर्गेनिजम्स में भी पाए जाते हैं। अगर हम Centrioles के स्ट्रक्चर की बात करें तो हम ये देखते हैं कि Centrioles होलो सिलेंड्रिकल स्ट्रक्चर रखते हैं। होलो सिलेंड्रिकल स्ट्रक्चर रखने का क्या मतलब है? यानी ये ऐसे स्ट्रक्चर रखते हैं जो कि अंदर से खाली होते हैं, ये ट्यूब लाइक होते हैं और ये अंदर से क्या होंगे? होलो होंगे। तो अगर हम इसकी स्ट्रक्चर की बात करें तो ये होलो होते हैं, यानी ये अंदर से खाली होंगे और ये क्या होंगे? सिलेंड्रिकल इन शेप होंगे, सिलेंड्रिकल इन शेप। तो इसका मतलब ये हुआ कि Centrioles ऐसे ऑर्गेनेल्स होते हैं जो कि होलो हैं और सिलेंड्रिकल इन नेचर हैं या सिलेंड्रिकल इन स्ट्रक्चर हैं। और सिलेंड्रिकल का क्या मतलब है कि ये क्या होंगे? ये ट्यूब लाइक होंगे, ट्यूब लाइक। और होलो का मतलब जैसे मैंने आप लोगों को बताया कि ये अंदर से क्या होंगे? एम्प्टी होंगे या ये खाली ट्यूब्स होंगी जो कि क्या कहलाती हैं? Centrioles कहलाती हैं। इसके बाद Students हम ये देखते हैं कि अगर हम इसकी डायग्राम देखें तो आप लोगों को Centrioles जो है वो किस तरह के नज़र आते हैं, इस तरह की ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर से रखते हैं और ये अंदर से जैसे मैंने आपको बताया कि ये क्या होंगे? होलो होंगे। जैसे ये आप लोगों को नज़र आ रही है, ये ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर है और ये अंदर से क्या है? होलो है, यानी कि ये खाली है। और हम ये देखते हैं कि आपको ये तीन जो सिलेंडर्स हैं ये एक साथ नज़र आ रहे हैं। ये जो सिलेंडर्स हैं ये क्या है? एक साथ आपको नज़र आ रहे हैं। और अगर हम ये देखें कि ये किस चीज़ से Centrioles बने होते हैं तो ये Centrioles बने होते हैं माइक्रोट्यूब्यूल्स से, माइक्रो सॉरी माइक्रोट्यूब्यूल्स। सबसे पहले हम लोग जो है वो इसके स्ट्रक्चर की बात कर लेते हैं, फिर Students मैं आपको इसकी डायग्राम भी एक्सप्लेन करूंगी। तो हम ये देखते हैं कि इसके स्ट्रक्चर में एक और जो ख़ास बात है वो क्या है कि ये किस चीज़ से बने होते हैं, ये बने होते हैं माइक्रोट्यूब्यूल से। माइक्रोट्यूब्यूल्स जो कि हम लोगों ने क्या पढ़ा था कि माइक्रोट्यूब्यूल्स जो है वो क्या और बनाती है, ये साइटोस्केलेटन भी बनाती है और ये माइक्रोट्यूब्यूल्स जो है ये क्या होती है, ट्यूब लाइक ही होती है, बहुत ही छोटी छोटी सी ये भी ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर्स होते हैं। और हम ये देखते हैं कि ये कौन सी प्रोटीन से बनी होती है माइक्रोट्यूब्यूल्स, ये बनी होती है ट्यूबुलिन प्रोटीन से, ट्यूबुलिन प्रोटीन से ये बनी होती है। तो इसका मतलब ये हुआ कि तो इसका मतलब ये हुआ Students कि Centrioles क्योंकि माइक्रोट्यूब्यूल से बने हुए हैं, Centrioles भी किस चीज़ से बने हुए हैं, माइक्रोट्यूब्यूल से बने हुए हैं Centrioles भी। तो इसका मतलब ये हुआ कि Centrioles की जो केमिकल नेचर है वो भी क्या है, वो भी ट्यूबुलिन प्रोटीन है। तो इसका मतलब क्या है कि Centrioles are composed of microtubules और अगर हम इनके केमिकल नेचर देखें तो ये ट्यूबुलिन प्रोटीन से बने होते हैं। अब हम अगर इसकी डायग्राम की तरफ वापस आ जाएं तो आप लोगों को जैसे मैंने बताया कि ये किस चीज़ से बने हुए हैं, माइक्रोट्यूब्यूल से बने हुए हैं। और ये कितने माइक्रोट्यूब्यूल से बने हुए हैं, ये ट्रिपलेट यानी तीन के सेट ऑफ माइक्रोट्यूब्यूल से बने हुए हैं। यानी हम ये देखते हैं कि इस तरह के तीन माइक्रोट्यूब्यूल्स जो हैं, इस तरह के तीन माइक्रोट्यूब्यूल्स जो है वो एक साथ एक सेट बनाएंगी और आपको एक सेंट्रियोल में कितने सेट्स नज़र आएंगे, ये ट्रिपलेट्स आपको कितने नज़र आएंगे, ये आपको नज़र आएंगे नाइन। तो अगर हम नाइन को थ्री से मल्टीप्लाई करें तो टोटल आपको माइक्रोट्यूब्यूल्स कितनी नज़र आएंगी, ट्वेंटी सेवन नज़र आएंगी। हम ये देखते हैं कि यहाँ पर वन टू थ्री और हम इसको लेबल करेंगे कि ये क्या है, ट्रिपलेट माइक्रोट्यूब्यूल्स है। ट्रिपलेट क्योंकि ये सेट ऑफ थ्री है तो हम इसको कहते हैं ट्रिपलेट माइक्रोट्यूब्यूल। और हम ये आपको दिखा रहे हैं सेंट्रियोल का स्ट्रक्चर और ये आपको एक साइड व्यू हम दिखा रहे हैं। सेंट्रियोल की अगर हम लोग जो है वो साइड से हम उसको माइक्रोस्कोप में उसका साइड व्यू लें तो हमें इस तरह का जो है वो नज़र आएगा। अगर हम जो है वो क्या करें, साइड व्यू देखें Centrioles का, तो वो हमें इस तरह का दिखाई देगा जिसमें आपको क्या नज़र आएंगी, आपको इस तरह के ट्रिपलेट नज़र आएंगे। और ये ट्रिपलेट कितने होंगे, ये नाइन ट्रिपलेट्स होंगे। और ये ट्रिपलेट, हम इसको ट्रिपलेट क्यों कह रहे हैं, क्योंकि इस तरह की तीन माइक्रोट्यूब्यूल्स मिलकर जो है वो एक सेट बना रही है और इस तरह के नाइन सेट्स ऑफ ट्रिपलेट्स जो है मिलकर एक सेंट्रियोल बनाएंगे। ठीक है, one two three triplet microtubule and there are how many triplets are present, there are nine triplets present. तो हम यहाँ पर जो है वो इसको देख भी लेते हैं कि ये साइड व्यू है हमारा सेंट्रियोल का। लेकिन अगर हम जो है वो सामने से देखें सेंट्रियोल को तो वो आपको इस तरह का नजर आएगा। यहाँ पर भी Students आप लोगों को ट्रिपलेट्स नजर आ रहे हैं, यानी तीन तीन के जो है वो एक एक सेट नजर आ रहे हैं। और ये आपको कितने सेट्स नजर आ रहे हैं, अगर हम इसको काउंट करें तो one two three four five six seven eight nine. ठीक है, हम इसको नंबरिंग भी दे सकते हैं कि ये पहला सेट है, ये सेकंड है, ये थर्ड है, ये फोर्थ, फिफ्थ, सिक्स्थ, सेवन, एट्थ और नाइन्थ। तो हम ये देखते हैं कि आपको इस तरह के नाइन सेट्स नज़र आ रहे हैं। यहाँ पर हम जो है वो ये बात स्ट्रक्चर में मेंशन भी कर देते हैं ताकि आप लोगों को जो है वो ये याद भी रहे कि आपने जो है वो कितने माइक्रोट्यूब्यूल्स पढ़े हैं जो कि एक सेंट्रियोल को बना रहे हैं। तो इसका मतलब ये हुआ कि Students हर जो सेंट्रियोल है वो कितने माइक्रोट्यूब्यूल से बना हुआ है, हम कहते हैं कि each centriole कितने इसके अंदर जो है वो माइक्रोट्यूब्यूल्स है, इसके अंदर टोटल अगर हम देखें तो हम ये देखते हैं कि हम कहते हैं कि थ्री, या हम यूँ कहते हैं कि इसके अंदर जो है वो कितने माइक्रोट्यूब्यूल्स हैं, ईच सेंट्रियोल के अंदर जो है हम लोग देखते हैं कि nine sets of triplet microtubules, triplet microtubules जैसे मैंने आप लोग को दिखाया भी डायग्राम में। और हम ये देख लेते हैं कि nine sets of triplet microtubule का क्या मतलब है। इसका मतलब ये है कि हमारे पास जो है वो क्या चीज़ है, हमारे पास नाइन सेट्स हैं टोटल, और हर सेट में अगर हम माइक्रोट्यूब्यूल्स को काउंट करें तो वो कितनी है, थ्री है। और अगर हम ये देखना चाहें कि टोटल नंबर ऑफ माइक्रोट्यूब्यूल्स एक सेंट्रियोल में कितने प्रेजेंट हैं तो वो होंगे ट्वेंटी सेवन, यानी टोटल नंबर ऑफ माइक्रोट्यूब्यूल्स जो है वो कितने होंगे, ट्वेंटी सेवन होंगे हर सेंट्रियोल में। तो Students ये बात आप लोगों ने याद रखनी है क्योंकि आप लोगों से ये एमसीक्यू में भी पूछा जा सकता है कि अगर आप लोगों से पूछा जाए कि एक सेंट्रियोल में कितने सेट्स ऑफ ट्रिपलेट्स होते हैं तो आप लोगों को पता होना चाहिए कि कितने सेट्स होते हैं। हमने क्या पढ़ा है कि नाइन सेट्स होते हैं ट्रिपलेट के, लेकिन अगर वो पूछे कि टोटल नंबर ऑफ माइक्रोट्यूब्यूल्स कितने होते हैं और आपके पास जो है वो इस किस्म की जो है वो क्या हो फिगर मौजूद है एमसीक्यू में, तो आपने इसी को टिक लगाना है या इसी को एनसर्कल करना है कि ट्वेंटी सेवन जो है वो total microtubules are present in each centriole. तो ये बात आपने याद रखनी है। इसके बाद Students हम लोग ये देख लेते हैं कि हर जो सेल होता है उसके अंदर आप लोगों को दो Centrioles नज़र आते हैं और इन दोनों Centrioles यानी एक पेयर ऑफ सेंट्रियोल को हम कहते हैं सेंट्रोसोम। तो हम ये देखते हैं कि सेंट्रोसोम को हम कैसे डिफाइन कर सकते हैं। सेंट्रोसोम, सेंट्रोसोम की अगर हम डेफिनेशन देखें तो हम कहते हैं कि pair of, pair of centrioles, pair of centrioles is known as centrosome. या फिर हम जो है वो इसको एक और तरीके से भी डिफाइन कर सकते हैं और वो क्या है, हम ये कह सकते हैं कि two centrioles are collectively known as centrosome. तो पेयर ऑफ Centrioles का मतलब भी यही है कि इसके अंदर कितने होंगे, दो Centrioles होंगे। तो आपके पास जो है वो डेफिनेशंस जो है वो डिफरेंट तरीकों से जो है वो मौजूद हो सकती हैं। आप उसको जो है वो दो डिफरेंट तरीकों से या दो से ज़्यादा भी वेज होते हैं जिनसे कि आप उसको डिफाइन कर सकते हैं, लेकिन हम ये देखते हैं कि आपके पास ज़्यादा बेहतर ये है कि आपकी जो बुक में डेफिनेशन दी गई है वो आप जो है वो पेपर में लिखें। तो हम ये देखते हैं कि सेंट्रोसोम की जो डेफिनेशन है वो हम कैसे कर सकते हैं। एक और जो तरीका है जो कि आपकी बुक के अकॉर्डिंग है, तो हम यहाँ पर लिखेंगे two centrioles are collectively known as centrosome, यानी सेंट्रोसोम हम दो सेंट्रियोल को जब कलेक्टिवली हमने उसका नाम लेना हो तो हम कहते हैं ये सेंट्रोसोम है, या फिर हम ये भी कह सकते हैं pair of centrioles is known as centrosome. तो ये दोनों डेफिनेशंस जो है वो ठीक है, लेकिन मैंने आपको बता दिए कि जो बुक के अकॉर्डिंग डेफिनेशन है वो आपने जो है वो पेपर में लिखनी है, क्योंकि हम ये देखते हैं कि ज़्यादा जो, अ, अगर आप देखें नाइन्थ या मैट्रिक का लेवल को आप देखें तो उसके अंदर बुक के अकॉर्डिंग जो है वो आपको डेफिनेशन जब आप लिखते हैं तो उसके नंबर जो है वो आपको पूरे मिलेंगे, लेकिन अगर आप जो है वो बुक के अकॉर्डिंग आपकी डेफिनेशन नहीं होगी तो वो आपकी गलत भी हो सकती है। तो इसलिए आप कोशिश करें कि आप बुक के अकॉर्डिंग ही डेफिनेशंस जो है वो बुक के अकॉर्डिंग ही आप लिखें। तो मैंने आपको बता दिया कि सेंट्रोसोम हम किसको कहते हैं, दो Centrioles को कलेक्टिवली हम सेंट्रोसोम का नाम देते हैं, और इसको हम कैसे और डिफाइन कर सकते हैं वो भी मैंने आपको बता दिए। इसके बाद Students हम ये देखते हैं कि सेंट्रियोल की, जैसे मैंने आपको बताया अकरेंस के बहुत सारे यूनिसेलुलर ऑर्गेनिजम्स में भी सेंट्रियोल पाए जाते हैं और एनिमल्स में भी Centrioles पाए जाते हैं। Students अब हम लोग जो है वो लोकेशन देख लेते हैं कि Centrioles कहाँ पर प्रेजेंट होते हैं। तो हम ये देखते हैं कि Centrioles की सबसे पहले हम लोकेशन की हेडिंग देंगे, लोकेशन ऑफ Centrioles. अगर हम किसी भी एनिमल सेल की बात करें तो हम ये देखते हैं कि ये जो सेंट्रियोल होते हैं ये कहाँ पर प्रेजेंट होते हैं, near the exterior surface of, near the exterior surface of nucleus. Nucleus के एक्सटीरियर सरफेस के बिल्कुल करीब प्रेजेंट होते हैं। और मैं आप लोगों को अगर डायग्राम एक एनिमल सेल की ड्रॉ करके दिखाऊं तो आप लोगों को एक एनिमल सेल जो है वो किस तरह का नज़र आता है और वहाँ पर Centrioles कहाँ पर प्रेजेंट होते हैं वो मैं आप लोगों को जो है वो डायग्राम की हेल्प से जो है वो दिखा देती हूँ। Students ये हमारे पास जो है वो एक एनिमल सेल है जो कि अभी मैं ड्रॉ करने लगी हूँ।
और ये उसकी है सेल मेम्ब्रेन, यानी आउटर कवरिंग जो एनिमल सेल की होती है उसको हम कहते हैं सेल मेम्ब्रेन। इसके दरमियान में यानी कि सेंटर में आप लोगों को पता है कि क्या होता है, न्यूक्लियस प्रेजेंट होता है, ठीक है। और हम ये देखते हैं कि हमने ये कहा है कि इस न्यूक्लियस की एक्सटीरियर सरफेस के बिल्कुल पास या नियर दो Centrioles प्रेजेंट होते हैं। तो हम यहाँ पर जो है वो इसको लेबल भी कर देते हैं कि सबसे पहले जो आउटर मोस्ट कवरिंग हमें नज़र आती है किसी भी एनिमल सेल में वो होती है सेल मेम्ब्रेन, जिसको हम क्या कहते हैं, प्लाज्मा मेम्ब्रेन भी कहते हैं। दरमियान में आप लोगों को Students नज़र आ रहे हैं न्यूक्लियस। किसी भी एनिमल सेल के दरमियान में आपको क्या नज़र आता है, न्यूक्लियस नज़र आता है। और ये जो दो डॉट्स आपको नज़र आ रहे हैं इनको हम क्या नाम देते हैं, इनको हम नाम देते हैं Centrioles का। और ये आपको न्यूक्लियस की एक्सटीरियर सरफेस के बिल्कुल पास नज़र आ रहे हैं। इसके अलावा Students एक और जो हमने कहा था कि दो Centrioles को हम लोग कलेक्टिवली जो है वो एक और नाम भी देते हैं, और वो नाम क्या है, वो है सेंट्रोसोम का। तो मैंने आप लोगों को इसकी लोकेशन बताई कि किसी भी एनिमल सेल की अगर हम बात करें तो ये न्यूक्लियस की एक्सटीरियर सरफेस के बिल्कुल करीब होते हैं और दो जो Centrioles होते हैं उनको कलेक्टिवली हम सेंट्रोसोम का नाम देते हैं। अब Students हम लोग ये देख लेते हैं कि आखिर Centrioles की हमारे सेल्स में क्या इंपॉर्टेंस है, क्यों Centrioles जो है वो हमारे सेल के लिए इंतहाई इंपॉर्टेंट होते हैं, इनका क्या रोल है, वो हम अब पढ़ने जा रहे हैं। तो हम लोग जो है वो क्या देख लेते हैं, सेंट्रियोल का रोल देख लेते हैं, रोल या फंक्शन ऑफ सेंट्रियोल। तो हम यहाँ पर हेडिंग क्या देंगे, रोल ऑफ Centrioles. किसी भी सेल में Centrioles की क्या इंपॉर्टेंस होती है, हम ये देखते हैं कि अगर हम Centrioles के रोल की बात करें तो आप लोगों को पता है कि सेंट्रियोल जो है वो किस चीज़ से बने हुए हैं, माइक्रोट्यूब्यूल से बने हुए हैं। और अगर Students आप लोगों को याद हो कि माइक्रोट्यूब्यूल्स का हमने फंक्शन पढ़ा था कि ये सीलिया और फ्लैजेला बनाते हैं, तो इसका मतलब ये हुआ कि Centrioles भी किस चीज़ की फॉर्मेशन में हेल्प करते हैं या किस चीज़ की फॉर्मेशन में अपना रोल प्ले करते हैं, तो ये भी सीलिया और फ्लैजेला बनाने में क्या करते हैं, हेल्प करते हैं। सीलिया और फ्लैजेला की फॉर्मेशन में जो ये इन्वॉल्व होते हैं, सीलिया एंड फ्लैजिला की ये फॉर्मेशन में इन्वॉल्व होंगे। Centrioles are involve in formation of cilia and flagella. अब हम ये पहले देख लेते हैं कि सीलिया क्या होता है और फ्लैजिला क्या होते हैं। ये कॉन्सेप्ट स्टूडेंट्स मैं आप लोगों को पहले भी बता चुकी हूँ चैप्टर नंबर वन में कि सीलिया और फ्लैजिला क्या होते हैं। हमने साइटोस्केलेटन के टॉपिक में भी पढ़ा था कि सीलिया और फ्लैजिला क्या होते हैं। एक बार मैं आप लोगों को इसका कॉन्सेप्ट जो है वो रिवाइज करा देती हूँ ताकि आप लोगों को ये याद रहे कि सीलिया और फ्लैजिला ऐसे स्ट्रक्चर्स होते हैं जो कि इन्वॉल्व होते हैं लोकोमोशन में। मेजरली सीलिया और फ्लैजिला जो है ये ऐसे स्ट्रक्चर्स हैं जो कि लोकोमोशन में हेल्प करते हैं। और हमें ये कहाँ पर नज़र आते हैं? ये नज़र आते हैं अगर हम ज़्यादा कॉमन एग्जाम्पल देखें तो सीलिया की अगर हम लोग जो है वो एग्जाम्पल देखें तो हमें ये नज़र आते हैं outside the body of paramecium, या जो सरफेस होती है पैरामीशियम की, ऑन आउटर सरफेस, हम यूँ कह सकते हैं on outer surface of paramecium. और ये एग्जाम्पल आप लोगों ने पढ़ी थी फर्स्ट चैप्टर के अंदर भी कि पैरामीशियम की बॉडी जो होती है वो कवर होती है सीलिया से। इसी तरह अगर हम सीलिया का स्ट्रक्चर देखें, पहले हम स्ट्रक्चर देख लेते हैं। अगर हम सीलिया का स्ट्रक्चर देखें तो हम ये देखते हैं कि ये स्मॉल थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर्स होते हैं, स्मॉल थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर्स होते हैं ये। लेकिन अगर हम फ्लैजिला की बात करें तो फ्लैजिला भी लोकोमोशन में हेल्प करते हैं, मगर हम ये देखते हैं कि ये लार्ज इन साइज होते हैं और ये लार्ज फिलामेंट लाइक स्ट्रक्चर रखते हैं। और हम अगर फ्लैजिला ये देखें कि फ्लैजिला कहाँ पर प्रेजेंट है तो उसकी कॉमन एग्जांपल हम देखते हैं कि ये बैक्टीरिया सेल में आप लोगों को नज़र आएंगे। बैक्टीरियल जो सेल सरफेस है बाहर की, उसके बाहर जो है ये आपको नज़र आएंगे और ये लॉन्ग होते हैं, ठीक है। यहाँ पर जो है वो हम कहते हैं कि इसकी जो लेंथ, जो सीलिया और फ्लैजिला में फ़र्क होते हैं वो उनके साइज़ में या लेंथ में होता है कि सीलिया की जो लेंथ होती है वो क्या होती है, शॉर्ट होती है, वो स्मॉल इन साइज़ होते हैं। लेकिन अगर फ्लैजिला को देखें तो वो बड़े होते हैं और इनकी लेंथ क्या होती है, ये लॉन्गर होते हैं, लॉन्गर देन सीलिया। और अगर हम इसकी एग्जाम्पल देखें कि ये कहाँ पर फ्लैजिला होते हैं तो ये कहाँ होते हैं, ये आपको बैक्टीरियल सेल के बाहर नज़र आएंगे और ये बैक्टीरियल सेल की लोकोमोशन में भी हेल्प करते हैं।
इसके अलावा अगर हम लोग सीलिया की एग्जांपल लें कि सीलिया और कहाँ प्रेजेंट होते हैं, क्या ये सिर्फ पैरामीशियम के, अ, बॉडी के बाहर ही प्रेजेंट होंगे या उसके सरफेस पे प्रेजेंट होंगे, तो ऐसी बात नहीं है। जो हमारी बॉडी है ये उसके स्ट्रक्चर्स में भी प्रेजेंट होते हैं। जैसे कि हम ये देखते हैं कि हमारा जो रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट होता है उसमें भी सीलिया पाए जाते हैं। सीलिया जो है वो और कहाँ पाए जाते हैं? सीलिया आर ऑल्सो प्रेजेंट, ये आप लोगों के लिए एक इंटरेस्टिंग इंफॉर्मेशन है कि cilia are found in respiratory tract of human, respiratory tract of human. और यहाँ पर सीलिया का इन छोटे-छोटे थ्रेड लाइक जो स्ट्रक्चर्स हैं इनका क्या रोल होता है, तो ये क्या करते हैं, ये किसी भी, जैसे अगर हमारे जो है वो नॉस्ट्रल्स के थ्रू जो है वो कोई भी डस्ट पार्टिकल जो है वो अंदर चला गया है तो ये इसको ट्रैप कर लेंगे या फिर ये प्रोपेल करेंगे, यानी ये वापस भेज देंगे। इसकी मूवमेंट जो होगी, यानी सीलिया जो है वो इस तरह से ऊपर मूव करेंगे और ये क्या करेंगे, ये डस्ट पार्टिकल को ऊपर की तरफ भेज देंगे और हमें कफिंग होगी और हमारा डस्ट पार्टिकल जो है वो वापस क्या हो जाएगा, बाहर निकल जाएगा एनवायरनमेंट में, और ये लंग्स तक हमारा डस्ट पार्टिकल नहीं जाएगा। तो एक तो ये डस्ट पार्टिकल को क्या करते हैं, ट्रैप करते हैं, cilia trap the dust particles. और इसके अलावा हम लोग ये देख लेते हैं कि ये डस्ट पार्टिकल को ट्रैप करने के अलावा जो है वो क्या करते हैं, प्रोपेल करते हैं, propels, propel the dust particle, यानी ये ऊपर की तरफ जो है वो भेज देंगे डस्ट पार्टिकल्स को, ताकि ये क्या हो जाए, बाहर कफिंग के थ्रू जो है वो बाहर एनवायरनमेंट में वापस निकल जाए और हमारे लंग्स तक जो ये डस्ट पार्टिकल्स ना पहुंचे। इसके अलावा हम ये देखते हैं कि एक तो हमने ये रोल पढ़ा कि ये जो Centrioles हैं ये यूज होते हैं in the formation of cilia and flagella. Students, अब हम ये देख लेते हैं कि इसका सेकंड रोल क्या है। तो हम ये देखते हैं कि Centrioles जो हैं ये फॉर्मेशन भी करते हैं स्पिंडल फाइबर्स की, और स्पिंडल फाइबर्स जो ये क्या होते हैं, spindle fibres thread like structures होते हैं। ये क्या होते हैं, थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर्स होते हैं ये। और ये कब बनते हैं, ये बनते हैं during cell division. Thread like structures होते हैं जो कि क्रोमोसोम्स को जो है वो क्या करेंगे, पकड़ के रखते हैं, उनके साथ अटैच होते हैं। और ये थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर्स जो है ये कब बनते हैं, ड्यूरिंग सेल डिवीजन, यानी जब भी सेल जो है वो डिवाइड होने लगेगा तो Centrioles जो है वो स्पिंडल फाइबर्स बनाएंगे ड्यूरिंग सेल डिवीजन।
और ये जो स्पिंडल फाइबर्स होते हैं ये क्या करते हैं, ये अटैच होते हैं स्पिंडल फाइबर्स क्रोमोसोम्स के साथ। ये Students आप लोग इसकी डिटेल जो है वो पढ़ेंगे फिफ्थ चैप्टर में during the study of cell division कि स्पिंडल फाइबर्स जो है वो किस तरह बनते हैं Centrioles से। तो हम ये देखते हैं कि ये जो Centrioles हैं ये स्पिंडल फाइबर्स बनाएंगे और ये स्पिंडल फाइबर जो है वो अपने साथ क्या करेंगे, अटैच करेंगे क्रोमोसोम्स को। हम ये देखते हैं Students, मैं आप लोगों को यहाँ पर एक डायग्राम ड्रॉ करके दिखाती हूँ जिसके अंदर मैं आप लोगों को ये बताऊंगी कि Centrioles जो है वो सेल डिवीजन के दौरान किस तरह स्पिंडल फाइबर्स बनाते हैं। हम ये देख लेते हैं, इसकी डिटेल में तो हम नहीं जाएंगे, बस मैंने आप लोगों को एक थोड़ा सा एक कॉन्सेप्ट देने हैं कि स्पिंडल फाइबर्स किस तरह के आपको दिखाई देते हैं और ये किस तरह जो है वो बनते हैं, कहाँ से ये बनेंगे। तो जैसे मैंने आप लोगों को बताया कि हमारे पास जो है वो ये एक जो है वो क्या है, एक एनिमल सेल है और दरमियान में न्यूक्लियस है। यहाँ पर आपको जो है वो ये Centrioles नज़र आ रहे हैं, ये अभी नॉन डिवाइडिंग फेज है, non dividing phase of animal cell मैं आपको दिखा रही हूँ, जिसके अंदर आप लोगों को ये नज़र आ रहा है न्यूक्लियस, ये नज़र आप, आ रही है आपको सेल मेम्ब्रेन और ये नज़र आ रहे हैं आपको Centrioles. जब सेल डिवीजन स्टार्ट होगी तो हम देखते हैं कि यही Centrioles यानी डिवाइडिंग फेज जब स्टार्ट होगा तो यही Centrioles जो है वो क्या करेंगे, डुप्लीकेट करेंगे, यानी अपनी कॉपी प्रोड्यूस कर देंगे। ये डुप्लीकेट होंगे और आप लोगों को ये नज़र आएगा कि ये न्यूक्लियर एनवेलप भी क्या हो जाएगी, डिसअपेयर हो जाएगी। हम उसके अंदर नहीं जाएंगे, इसके डिटेल में नहीं जाएंगे, मैं आपको अभी सिर्फ जो है वो सेंट्रियोल का कॉन्सेप्ट दे रही हूँ कि ये Centrioles डुप्लीकेट करेंगे और अपनी ही कॉपी जो है वो इस तरह की प्रोड्यूस करके इस पोल पर भी ये इस तरह भेज देंगे। इसका मतलब ये हुआ कि आपको यहाँ पर एक पेयर ऑफ Centrioles नजर आएगा और एक इस पोल पर जो है वो आपको पेयर ऑफ Centrioles नजर आएगा। अब हम ये देखते हैं कि जैसे हम लोग ने पढ़ा था कि न्यूक्लियर एनवेलप जो है वो क्या हो जाएगी, डिसअपेयर हो जाएगी, जैसे मैंने आपको बताया। क्रोमेटिन जो है वो क्या हो जाएगा, क्रोमोसोम में कन्वर्ट हो जाएगा।
और ये स्पिंडल फाइबर्स उन क्रोमोसोम्स को अपने साथ जो है वो अटैच करेंगे। और वो किस तरह, जब डिवाइडिंग फेज होगा, आपको मैं एग्जांपल देती हूँ मेटाफेज की कि हमारे पास ये एक एनिमल सेल है, ये हमारे पास Centrioles हैं जो कि क्या करेंगे, अपने अंदर से थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर्स जो है वो बनाएंगे, और इन थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर्स को हम लोग नाम देंगे किसका, स्पिंडल फाइबर्स का नाम देंगे। और ये थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर्स जो है वो अपने साथ अटैच करेंगे किसको, क्रोमोसोम्स को, जो कि आपको इस तरीके से नज़र आएंगे। ये मैंने आप लोगों को जो है वो प्रोफेज के बाद जो मेटाफेज आती है, जिसके अंदर आप लोग आगे जाके पढ़ेंगे भी कि क्रोमोसोम्स जो है वो दरमियान में सेल के जो है वो आ जाते हैं, और ये किस चीज़ से जो है वो अटैच होते हैं, ये थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर जो आप लोगों को नज़र आ रहे हैं ये उनसे अटैच होते हैं, और इन थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर्स को हम लोग नाम देते हैं स्पिंडल फाइबर्स का। और ये क्या है, ये ड्यूरिंग सेल डिवीजन आप मेटाफेज देख रहे हैं, ड्यूरिंग सेल डिवीजन आप स्पिंडल फाइबर्स की फॉर्मेशन देख रहे हैं, और ये आपको कौन सा फेज मैंने दिखाया है, मेटाफेज, क्योंकि इसके अंदर जो है वो आपको ज़्यादा क्लियरली जो है ये स्पिंडल फाइबर्स नज़र आते हैं और आपको इनका रोल भी पता चल जाता है कि ये किस तरह जो है वो अटैच कर रहे हैं क्रोमोसोम्स को अपने साथ। तो ये हमारे पास जो है वो क्या है, स्पिंडल फाइबर्स हैं जो आपको थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर्स नज़र आ रहे हैं। तो हम इनको लेबल कर देते हैं कि these thread like structures are known as spindle fibres. और ये स्पिंडल फाइबर्स आपको जो है वो कहाँ से जो है वो ओरिजिनेट होते हुए नज़र आ रहे हैं, इन सेंट्रोसोम से, यानी Centrioles से। ये भी आपको Centrioles नज़र आ रहे हैं, ये स्पिंडल फाइबर्स नज़र आ रहे हैं जो कि किस चीज़ से अटैच हुए हुए हैं, ये क्रोमोसोम से अटैच हुए हुए हैं। Students, ये मैंने आप लोगों को जो सेल ड्रॉ करके दिखाया, ये जस्ट, अ, आप लोगों को एग्जाम्पल दिए, और ये मैंने आप लोगों को मेटाफेज इसलिए दिखाया क्योंकि spindle fibres are more clear in metaphase, ठीक है। तो आप लोगों को ये क्लियरली नजर आ रहे हैं कि जो मैंने आप लोगों को कॉन्सेप्ट दिया कि Centrioles का एक और फंक्शन ये है कि ये स्पिंडल फाइबर्स बनाते हैं ड्यूरिंग सेल डिवीजन। तो मैंने आप लोगों को दिखाया कि स्पिंडल फाइबर्स जो है ये बन रहे हैं Centriole से और ये अटैच कर रहे हैं अपने साथ क्रोमोसोम्स को। आगे जाकर जो है ये स्पिंडल फाइबर्स जो है वो क्या करेंगे, इन दोनों क्रोमोसोम्स को एक दूसरे से क्या करेंगे, दरमियान से जो है वो क्या कर देंगे, अलग कर देंगे इधर से, ठीक है। इसकी डिटेल में हम जो है वो नहीं जाएंगे अभी के लिए, आपके लिए सिर्फ स्पिंडल फाइबर्स जो है वो इंपॉर्टेंट है। आगे जो सेल डिवीजन की डिटेल है वो आप लोग पढ़ेंगे फिफ्थ चैप्टर में।
तो यहाँ पर मैंने आप लोगों को जो है वो Centrioles का जो है वो फंक्शन बताया कि सेंट्रियोल का जो फंक्शन है, एक तो स्पिंडल फाइबर बनाना है, दूसरा सीलिया और फ्लैजिला बनाना है। Students, अब मैं आप लोगों को एक क्विक रिव्यू दे देती हूँ कि Centrioles पे हमने क्या क्या पढ़ा। तो हम लोगों ने पढ़ा कि ये ऐसे ऑर्गेनल्स होते हैं जो कि क्या कहाँ कहाँ पे ये प्रेजेंट होते हैं। ये Centrioles जो है ये प्रेजेंट होते हैं एनिमल सेल्स में और साथ ही साथ यूनिसेलुलर ऑर्गेनिजम्स में। थ्री सेट्स आप लोग को, यानी थ्री माइक्रोट्यूब्यूल्स का एक सेट होगा और इस तरह के आपको कितने ट्रिपलेट्स नज़र आएंगे, नाइन ट्रिपलेट्स नज़र आएंगे एक सेंट्रियोल में। और टोटल माइक्रोट्यूब्यूल्स जो है वो क्या होंगे, ट्वेंटी सेवन होंगे। और हम ये देखते हैं कि ये कौन से प्रोटीन से बने होते हैं Centrioles, ये ट्यूबुलिन प्रोटीन से बने होते हैं। इनका फंक्शन क्या है? इनका फंक्शन है कि ये सीलिया और फ्लैजिला बनाते हैं, साथ ही स्पिंडल फाइबर्स बनाते हैं और हम दो Centrioles को कलेक्टिवली नाम देते हैं सेंट्रोसोम का। अब मैं आप लोगों से एक छोटा सा क्विज लूँगी और ये क्विज आप लोगों के लिए इम्पॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। तो सबसे पहले जो शॉर्ट क्वेश्चन मैं आपसे पूछने जा रही हूँ वो है व्हाट इज सेंट्रोसोम। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चन है। आप लोग पास पेपर जो है वो जब उठा के देखेंगे तो आप लोगों को ये क्वेश्चन वहाँ जो है वो नज़र आएगा कि सेंट्रोसोम क्या होते हैं। तो आप लोगों को पता होना चाहिए two centrioles are collectively known as centrosome. इसके बाद Students हमारे पास जो है वो क्या है, सेकंड क्वेश्चन है हमारे पास, और सेकंड क्वेश्चन हमारे पास क्या है, गिव अकरेंस ऑफ Centrioles, यानी कहाँ कहाँ जो है वो पाए जाते हैं Centrioles. तो आप लोगों को पता है कि कहाँ कहाँ पाए जाते हैं, आप लोग जो है वो सोचें कि कहाँ कहाँ पाए जाते हैं ये Centrioles। तो हम ये देखते हैं कि एनिमल सेल्स हो या फिर यूनिसेलुलर ऑर्गेनिजम्स हो, Centrioles जो है वो एनिमल सेल्स में भी पाए जाते हैं और यूनिसेलुलर ऑर्गेनिजम्स में भी पाए जाते हैं। इसके बाद Students हम लोग देख लेते हैं कि सेंट्रियोल का क्या रोल होता है। हमारे पास थर्ड शॉर्ट क्वेश्चन है और ये भी बहुत ही इम्पोर्टेंट है। गिव फंक्शन या give role of Centrioles. Centrioles का क्या रोल होता है, क्या या इसका क्या फंक्शन होता है, एक ही बात है। तो हम ये देखते हैं कि इसका क्या रोल है। एक तो Centrioles ड्यूरिंग सेल डिवीजन जो है वो स्पिंडल फाइबर्स बनाते हैं और दूसरा ये सीलिया और फ्लैजिला बनाने में जो है वो क्या करते हैं, इन्वॉल्व होते हैं। इसके बाद Students आपसे जो है वो लॉन्ग क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है और ये भी आप जब पास पेपर उठा के देखेंगे तो आपको जो है वो लॉन्ग क्वेश्चन भी आया हुआ है, सेंट्रियोल पे नोट आया हुआ है, राइट नोट ऑन Centrioles. तो आप लोगों ने ये नहीं सोचना कि ये बहुत छोटा सा टॉपिक है और अनइम्पॉर्टेंट है। कोई भी छोटा सा टॉपिक भी आप लोगों से जो है वो पूछा जा सकता है। जैसे कि लाइसोसोम जो है वो सेंट्रियोल से भी छोटा टॉपिक है, लेकिन ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है लाइसोसोम। तो इसी तरह Centrioles भी आप लोगों ने जो है वो ये नहीं समझना कि ये अनइम्पॉर्टेंट है, आप लोगों को पता होना चाहिए कि Centrioles का जो टॉपिक है वो भी आपके लिए बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। तो हम यहाँ पर जो है वो देख लेते हैं कि आपने इसको अटेम्प्ट कैसे करना है। तो सबसे पहले आपने क्या बताना है कि आपने इसकी अक्रेंस बतानी है कि Centrioles जो हैं ये कहाँ पर प्रेजेंट होते हैं। फिर आपने इसके स्ट्रक्चर को डिटेल में जो है वो डिस्कस करना है। फिर आपने लोकेशन बतानी है Centrioles की कि कहाँ पर ये जो है प्रेजेंट होते हैं, कहाँ पर इनकी जो है वो, अ, किस एग्जैक्ट जगह पर ये प्रेजेंट होंगे। और लास्ट पर आप जो है वो इसके रोल या फंक्शन बताएंगे। एक ही बात है, आप कोई भी हेडिंग बना सकते हैं। और इसके बाद आप जो है वो क्या करेंगे, इसकी डायग्राम ड्रॉ करेंगे जो कि आपकी बुक में भी दी गई है। और डायग्राम आपने हमेशा किस चीज़ से ड्रॉ करनी है, पेन से ड्रॉ करनी है, पेंसिल से ड्रॉ नहीं करनी। तो Students, हम ये देख लेते हैं कि आज के लिए आपके लिए एक छोटी सी एक्टिविटी है, और वो एक्टिविटी ये कि आपने कोई की जो है वो रिटन प्रैक्टिस करनी है। शॉर्ट क्वेश्चन भी आपने जो है वो लिख कर देखने हैं, और वो शॉर्ट क्वेश्चन जो आपको नहीं पता, आपने पहले Centrioles जो है वो उसका टॉपिक प्रिपेयर करना है, डेफिनेशंस को हाईलाइट करना है, इंपॉर्टेंट जो मैंने आपको बातें बताई उनको हाईलाइट करना है, और फिर आपने इनकी रिटन प्रैक्टिस कर लेनी है। साथ ही साथ आपने लॉन्ग क्वेश्चन भी अटेम्प्ट करना है विद हेडिंग्स और डायग्राम भी ड्रॉ करनी है पेन से। तो Students, मुझे उम्मीद है कि आप लोग जो है वो मेरी बात ज़रूर फॉलो करेंगे, ताकि आने वाले वक्त में जब आपके एग्ज़ाम की प्रेपरेशन का वक्त आए तो आप लोग को किसी किस्म की डिफ़िकल्टी जो है वो फेस ना करनी पड़े। जी Students, तो आज हमने स्टडी किया Centrioles को। Centrioles का हमने स्ट्रक्चर देखा, साथ ही साथ हमने ये देखा कि सेंट्रियोल कहाँ पर प्रेजेंट होते हैं। साथ ही साथ हमने सेंट्रियोल के फंक्शंस को भी स्टडी किया, हमने Centrioles के डायग्राम भी देखी। Students, मैंने आप लोगों से एक छोटा सा क्विज लिया जिसमें मैंने आप लोगों से शॉर्ट क्वेश्चंस और लॉन्ग क्वेश्चंस पूछे। आपने इन क्वेश्चंस को ज़रूर प्रिपेयर कर लेना है और इनकी रिटन प्रैक्टिस भी करनी है, क्योंकि ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। उम्मीद है आज के लेक्चर की आप लोगों को अच्छे समझ आ गई होगी। नेक्स्ट लेक्चर तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा और मुझे दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।